आज जनता को जवाब देए सरकर कोई भी नहीं है वो किसको जवाब देए पार्टी को जवाब देए इसके कारणे गडबड हुरी तो लोकपाल में ये शक्ति है लोकतांतरिक व्यवस्ता ये निर्मान हो ये लोकपाल का उद्देश्ता इसलिए हम पीछे पड़े हैं छे साल से प्राण की बाजी भी लगाया फिर भी अभी तक को लोकपाल नहीं आ रहा है इसमें और एक अभी आपने पढ़ा होगा कि लोकपाल का धारा कवालिस दारा कवालिस क्या करा है धारा कवालिस इस लोकपाल को कंजर किया ये सरकार ने भी पहले सरकार ने तो कंजर किया इसने और कंजर कर दिया और जितने भी गोवर्मेंट ऑपिसर है उओ अपिसर उनकी पत्नी उनके बच्छे उनकी संपत्ती हर साल डिकलेर करने हैं, धारा चवलस में बदलाव लाकर उसको निकाल दिया है, और ये दिल लाते समय, धारा चवलस का दिल लाते समय, 27 जुलाई 2016 में लोकसभा में भी ला गया, 27 जुलाई, और शर्चा ना करते हुए, संसद में चर्चे ना करते हुए, पास कर दिया है, 27 तरिक, 28 को राज्यसभा में आ गया, राज्यसभा में भी चर्चा नहीं हुई, और बिना चर्चा के वो बिल पास हो गया, 27 को लोकसभा, 28 को राज्यसभा, और 29 तरिक को राष्टरपति के टेबल पर साहिन के लिए गया, और 29 तरिक को राष्टरपति ने साहिन किया, तीन दिन में कानून, तीन दिन में, और लोकपाल के लिए, पास साल बीज गया, कानून नहीं बन रहा है, तो सरकार अपने फाइदे के बारे में सुचते हैं जनता के फाइदे के नहीं अपनी फाइदे की ने तो क्या वज़ा है कि आप ये बिल तिन दिन में पारिद करते हैं एक दिन लोग सबा में दूसरे दिन राज्यों सबा में तिसरा दिन राक्टरबती के सायन होती है हमारा कहना यह है जैसे को लोग पाले विरोधी पक्षन नहीं तो नहीं है बोल के हम में वित्त नहीं कर रहे हैं अरे वित्त वित्त विधेक पास किया ना वित्त विधेक वित्त विधेक जब लाया वित्त विधेक में चालिस संसदन किये एक सवशदन को अब मैं आपके सामने रखूँगा तो ध्यान में आ जाएगा एक सवशदन ऐसा है जितनी कमपनिया है कमपनिया को आपना जो फाइदा होता है तीन साल में जो भी फाइदा होगा तीन साल में उस फाइदे के 7.5 परसंटज कमपनिया को जिसको लगता है उस प प्रावधान था, कानून में, इन्होंने क्या किया, हटा दिया, उसको हटा दिया, और कम्पने ने, उनको दिल में जितना आएगा उतना पैसा, किसे जिदको लगता है वक्त पार्टी को देना, तो कम्पने डोनेशन किसको देती है, जो सत्ता में होते हैं, उनको देती है, इसका मतलब जन्ता की सोच नहीं है, पार्टे को मजबूत करने की सोच है, इसलिए दूख होता है, क्या इसलिए बलिदान हो गया, 18-1947 तक जो बलिदान हुआ, लखो लोकों का, क्या इसलिए हुआ, ऐसे बरताव के लिए, अरे जन्ता की सोच करनी चाहिए, देश की सोच करनी चाहिए, इसलिए मैं ज़्यादा ना कहूंगा, आज मैं इसलिए थोड़ा, दो अक्तोबर गंदी जयनतिक और मेरी जीवन में गंदी जी के प्रेश्णा मुझे मिली, आज गंदी जी के प्रेश्णा से, गंदी जी की सोच ज़्यादा देश का, वो एक गाह खड़ा करने का, हम कोशिश किया, कितने लोकों ने आना देखन के लिए ग्यारा साल में नव लाक लोक आए उनका रेकॉर्ड है पांच लोकों ने पीड किये तो गांधी जी मेरे जिवन में गांधी जी और स्वामें विवेकनंत यह मेरा प्रेरिनास ताने इसके करण दो अक्टूबर गांधी जैनती है मैं अभी समाधी पर गया था यह सोचने लगा कि आजाद के टाइम पर रहे हैं और क्या क्या सभं किया उन्होंने क्या क्या सभं किया अईल निकालों लोग देल के ठेल के qooloo को जुटाती थे कई दियों को अंग्रेज और नई खीचा तो फटके लगाते थे क्या इसलिए इसलिए दुख हो रहाता है वाके हम क्या किसी कोई पक्षय है परटे उसे कोई लेंदे नहीं दुख होता है इस बात को होता है इसलिए आज गांधी जी के समाधी पुरायता थोड़ा चिंतन करने के लिए